T twenty world cup में एक बार फिर से भारत पाकिस्तान के बीच महामुकाबला देखने को मिल सकता है। दोनों देशों के पूर्व खिलाड़ियों ने भविष्यवाणी की है कि T twenty world cup का फाइनल भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जा सकता है। अब इस पर team india के पूर्व कोच ravi shastri का भी बयान आया है। ravi shastri ने भविष्यवाणी करते हुए कहा कि T twenty world cup दो हज़ार बाईस का फाइनल मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जा सकता है। भारत के पूर्व कोच ravi shastri ने इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए अपने एक इंटरव्यू में कहा, भारतीय टीम का आगाज शानदार हुआ है। जब मैं विराट की पारी देख रहा था तो मुझे आश्चर्य नहीं हुआ। मैं इसके होने का इंतजार कर रहा था। मुझे पता था कि ये होगा। पिच बल्लेबाजी के अनुकूल थी। पाकिस्तान के खिलाफ उनका रिकॉर्ड हमेशा अच्छा रहा है। मंच सजा हुआ था और विराट मैदान पर आए और विराट पारी खेल गए। ravi shastri ने आगे कहा कि उन्नीस सौ पचासी cricket टूर्नामेंट की विश्व चैंपियनशिप में हमारा पहला गेम मेलबर्न में एम सी जी में पाकिस्तान के खिलाफ था। हम जीत गए। अब अगर भारत पाकिस्तान फाइनल में फिर भिड़ता है तो हम उन्हें हरा देंगे। आपको बता दें कि दोनों टीमों के बीच तेईस अक्टूबर को कांटे का match देखने को मिला, जहां team india ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान ने बीस ओवर में आठ विकेट गंवाकर एक सौ उनसठ रन बनाए थे। जवाब में भारतीय टीम ने एक वक्त इकतीस रन पर चार विकेट गंवा दिए थे। इसके बाद hardik pandya ने virat kohli के साथ मिलकर पांचवें विकेट के लिए अठहत्तर गेंदों में एक सौ तेरह रनों की साझेदारी निभाई। हार्दिक ने सैंतीस गेंदों में चालीस रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली, तो वहीं virat kohli ने तिरपन गेंदों में बयासी रनों की नाबाद पारी खेली।